Hi guys, Vatsalya this side, you're watching VGyan. I hope you're doing great and I'm doing great as well. तो लास्ट वीडियो जो मैंने अपलोड करी थी उसमें मैंने आपसे बात करी थी graphics card की जो प्राइसिंग है इतनी हाई क्यों चल रही है, graphics card की क्यों इतनी ज़्यादा शॉर्टेज हो रही है। तो ये हमने बात करी थी प्रीवियस वीडियो में अपने, और उस पर काफ़ी अच्छा रिस्पांस देखने को मिला था मेरे को आपकी तरफ से। तो thank you very much guys. और कुछ लोगों ने मेरे को बताया भी था कि भाई जो आप बात कर रहे हो उसके अलावा डिस्ट्रीब्यूटर्स और रिटेलर्स भी इन प्राइस हाइक में बहुत मेजर रोल प्ले कर रहे हैं। तो I agree with you all, और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उस टॉपिक पे एक अलग से वीडियो बनाऊँ कि क्या इनका एम है और क्यों इस तरीके से ये सारी जो अनफॉर्चुनेट चीज़ें हो रही हैं मार्केट में डिस्ट्रीब्यूटर्स और रिटेलर्स कर रहे हैं, क्यों ऐसा करना चाह रहे हैं, इनके पीछे का क्या पर्पज़ है। तो मैं सोच रहा था, आप लोगों ने बोला है और उसके ऊपर मैं एक वीडियो अलग से लेके आऊँगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा कि क्या करंट मार्केट सिचुएशन है, मार्केट में क्या चल रहा है, जो कंपनीज़ हैं nvidia, amd, बाकी अदर जो graphics card मैन्युफैक्चरिंग में है वो क्या अपनी तरफ से स्टेप्स ले रही हैं, क्या प्रिकॉशंस ले रही हैं इन सब सिचुएशन से बचने के लिए, और कब तक जो प्राइसिंग है मार्केट में graphics card की कब तक सही होगी, कितने टाइम में सही होगी। और लास्टली मैं अपना ओपिनियन आपके साथ एक शेयर करूंगा कि अगर मैं इस जगह होता तो मैं इस सिचुएशन में क्या करता। तो चलिए फिर without wasting any more time let's get right into it. तो अब हम सेकंड पार्ट में डिस्कस कर लेते हैं जो करंट सिनेरियो मार्केट का चल रहा है, nvidia क्या स्टेप्स ले रही है इन सारी सिचुएशन से कोप अप करने के लिए, क्या प्रिकॉशंस ले रही है, तो वो मैं आपको बताता हूँ। तो जैसे मैंने आपको बताया था टी एस एम सी के बारे में शुरुआत में कि वो मेजर रोल प्ले करने वाला है, इस वीडियो में आपको आगे बताऊंगा। तो यहाँ पे वो मेजर रोल प्ले करेगा। nvidia क्या चाह रही है कि वो पार्टनरशिप कर ले टी एस एम सी के साथ, और अभी फ़िलहाल आपको जैसे पता है कि सैमसंग एट नैनोमीटर के जो graphics card हैं इनके थ्री थाउजेंड सीरीज़ के nvidia के, वो मैन्युफैक्चर कर रहा है। तो अब वो चाह रही है nvidia कि टी एस एम सी बनाए, और टी एस एम सी आपको पता है कि वर्ल्ड की largest semiconductor chips manufacturing company है। तो ये एक बहुत अच्छी न्यूज़ है अगर टी एस एम सी पार्टिसिपेट करती है इस प्रोग्राम में और पार्टनरशिप करती है nvidia के साथ, तो ये एक बहुत अच्छी न्यूज़ है हम सब के लिए कि जो चिप्स हैं वो लार्ज स्केल पे बनेंगी। उनके पास ऐसा आर्किटेक्चर है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा चिप्स बना सकती हैं, यहाँ तक कि वो फाइव नैनोमीटर की चिप बनाती है। दुनिया में सिर्फ एक ही फाउंड्री ऐसी है जो पाँच नैनोमीटर की चिप बनाने के केपेबल है, और वो है ये टी एस एम सी। एप्पल की जो एम वन चिप्स हैं, एप्पल की जो ए फोर्टीन बायोनिक चिप्स है, वो टी एम सी ही डिज़ाइन करती है। तो इसीलिए nvidia सोच रहा है कि हम टी एस एम सी के पास जाएं और टी एस एम सी से अपनी चिप्स को डिज़ाइन करवाएं। तो जो सेकंड सिनेरियो यहाँ पे बन रहा है वो ये है कि nvidia, AMD, Intel, IBM, ये सारी कंपनी जो यूएस कंपनीज हैं, ये सब ने एक कॉमन लेटर लिखा है प्रेसिडेंट जो बिडेन को, और उन्होंने उसमें रिक्वेस्ट किया है फंड्स के लिए। जो ये सारी दिक्कत चल रही है सेमीकंडक्टर चिप्स की वर्ल्ड वाइड जो शॉर्टेज चल रही है, उसको कोप अप करने के लिए उन्होंने एक कॉमन लेटर लिखा है। मैं आपको यहाँ पर लगा दूंगा, आप देख सकते हैं। और वो लेटर में उन्होंने रिक्वेस्ट किया है कि आप हमें थोड़ा सा फंड्स दीजिए ताकि हम ये जो सिचुएशन है सेमीकंडक्टर की जो शॉर्टेज है उससे निकल सकें और ज़्यादा से ज़्यादा सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चर कर सकें। तो ये सारी चीज़ें आप लिस्ट कर दूंगा मैं आर्टिकल में, आप देख सकते हो बहुत सारी चीज़ें हैं, इस पर एक सेपरेट वीडियो बन सकती है, इतना बड़ा ये पूरा मतलब सिस्टम है। तो ओवरव्यू में आपको ये दे दे रहा हूँ कि इस समय ये सारी कंपनीज ने एक ओपन लेटर लिखा और अमेरिका शायद इसमें फंडिंग करेगा कुछ बिलियन डॉलर्स की, जिससे थोड़ा हेल्प होगा पूरे वर्ल्ड वाइड ये सेमीकंडक्टर चिप्स थोड़े तेज़ी से मैन्युफैक्चर हो सकेंगे। तो ये एक एक अच्छा स्टेप है जो इस समय लिया जा रहा है। आपको करंट सिचुएशन मैं बता देता हूँ कि किस तरीके से है कि देखो nvidia ने बोला था कि क्वार्टर टू तक सही हो जाएगी सारी सिचुएशंस, उसका भी आर्टिकल नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक कर दूंगा, तो आप देख लेना उसको। और nvidia ने ये बोला था कि क्वार्टर टू तक सही हो जाएगी, बट आप समझ लो क्वार्टर टू अप्रैल से शुरू हो गया है और आज तारीख कितनी हो गई आप समझ ही गए हो, आज अट्ठाईस तारीख हो गई है और तीन दिन बाद अप्रैल शुरू हो जाएगा। तो मेरे को नहीं लगता किसी भी इन नियर फ्यूचर अभी ये सिचुएशन संभलने वाली है। तो क्वार्टर थ्री तक जहाँ तक है वहाँ तक अभी ये सिचुएशन नहीं संभलेगी, जो कि आर्टिकल्स में भी बोला गया है बहुत सारे, वो भी मैं लिंक करूँगा, वो आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो, पढ़ सकते हो उन चीज़ को अगर आपको मतलब डीपली आपको नॉलेज लेनी है। और मैं आपको पूरा रिसर्च करके ये बता रहा हूँ कि क्वार्टर थ्री तक अभी फ़िलहाल कोई सिचुएशन नहीं सुधरने वाली। बेसिकली क्वार्टर थ्री के बाद या एंड ऑफ the year में बिल्कुल दिसंबर तक ही ये प्रॉब्लम सॉल्व होने वाली है, जो भी ओवर प्राइसिंग की है और जो भी शॉर्टेज की है, क्योंकि टेन टू थर्टी परसेंट तक की शॉर्टेज चल रही है और इसको कोप अप करने के लिए कम से कम इतना छः सात महीने का तो टाइम लगना ही लगना है, तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। तो ये है अभी तक का मार्केट का करंट सिनेरियो की प्रॉब्लम कब तक सॉल्व होने वाली है ये सारी जीपीयू शॉर्टेजेस की और जो भी ओवर प्राइसिंग की है। तो यहाँ पर मैंने आपको इस चीज़ को कम्प्लीटली बता दिया है, बाकी आर्टिकल्स डिस्क्रिप्शन में लिंक्ड हैं, आप उसको जाकर देख सकते हैं। ओके, तो गाइज आ जाते हैं अपने थर्ड पार्ट पे। तो मैं अपना ओपिनियन आपके साथ शेयर करता हूँ कि चलिए अगर मैं आपकी जगह पर होता और मेरे को अभी पीसी बिल्ड करना होता और graphics card की रिक्वायरमेंट होती तो मैं कौन से graphics card को ख़रीदता या कैसे ख़रीदता। तो देखो सबसे पहले तो मैं क्या करता कि मैं अपनी रिक्वायरमेंट को देखता कि मेरी क्या रिक्वायरमेंट है भाई, कि मेरे को गेमिंग करनी है या मेरे को स्ट्रीमिंग करनी है या मेरे को वीडियो एडिटिंग करनी है या मेरे को माइनिंग करनी है, क्या करना है मेरे को। मैं सारी चीज़ें देखता कि क्या क्या कंस्ट्रेंट्स हैं, मेरे को क्या करना है, मेरी क्या रिक्वायरमेंट है, उसके बाद मैं अपना डिसीज़न लेता। फिर सेकंड जो चीज़ मैं करता वो मैं ये देखता कि मार्केट का क्या हाल है भाई इस समय, कि क्या प्राइस में मिल रहा है, ईजिली मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। रिटेलर पे जाता मैं, मैं ऑनलाइन मार्केट में देखता, मैं ऑफलाइन मार्केट में देखता, जैसे मैंने किया, जो कि जिस चीज़ जो चीज़ मैंने करी वो मैं फिर से करता है अभी भी सिचुएशन में, कि ऑनलाइन मार्केट पे देखता, ऑफलाइन मार्केट पे देखता कि कितना सस्ता प्राइस मिल रहा है। अगर वो बहुत ज़्यादा होता, देखो जो 3060 Ti जैसे मैंने 34 प्लस टैक्स, और जो टैक्स माफ़ हो गया वो अलग बात है। 34 के हिसाब से अगर मैं देखता, जैसे मान लो अगर 40 का मेरे को पड़ रहा है, उस हिसाब से अगर मैं देखता तो मैं उसके लिए पाँच छः हज़ार एक्स्ट्रा पे करने को तैयार था, 45, 46 हो जाता, कोई बड़ी बात नहीं थी। बट उसी RTX 3060 Ti को 65,000 का ख़रीदना, जो कि 40,000 में आपको ईजिली मिल जा रहा था दिसंबर में, उसका लिए मैं 65,000 पे करूँ, वो चीज़ मैं नहीं करता, क्योंकि इतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है भाई। इतने में तो आप एक PS5 खरीद लोगे, 49,999 का PS5 मिल रहा है, आप उसको ख़रीद लोगे। तो बेसिकली मैं अपना पहले रिक्वायरमेंट देखता, फिर मैं एनालाइज करता कि भाई इतना वर्थ it है कि नहीं, तीन गुना प्राइस क्या मैं पे कर दूंगा क्या इस चीज़ के लिए, मतलब इतनी तो रिक्वायरमेंट नहीं है। देखता मैं कि उसका क्या ऑल्टरनेटिव्स हैं, तो वो चीज़ों करके मैं अपना डिसीजन बनाता। तो ये तो मेरा ओपिनियन था मेरे। और भाई देखो सिंपल बात है, इस समय इतना ज़्यादा ओवर प्राइस हैं जी पी यूज़ कि सब लोग सोच रहे हैं कि यार लें या ना लें, और लें तो कहाँ से लें। तो मैं यही सजेस्ट करूँगा आप लोगों को कि प्लीज़ वेट करिए। मैंने आपको बताया है कि क्वार्टर थ्री तक प्राइसेस सही होंगी, तो थोड़ा सा वेट कर लो यार। तीन गुना प्राइस पे करना अभी graphics card के लिए इतना वर्थ it नहीं है। अगर आप सोच रहे हो कि गेमिंग और स्ट्रीमिंग आपको करनी है और RTX 3000 series ही चाहिए, तो भाई देखो उसको वापस से सोच लो, क्योंकि गेमिंग और स्ट्रीमिंग और ये सब तो पहले वाले भी जो graphics card हैं वो भी करा चुके हैं। तो आप पुराने जो graphics card हैं 2000 सीरीज़ के या GTX series के, आप उनको लेकर देखो अगर आपको बिल्कुल ही रिक्वायरमेंट है अभी तो। अगर वेट कर पाओ तो वेट करो, वरना पुरानी सीरीज़ के graphics card देखो, ऑफलाइन मार्केट में देखो, जाओ सेकंड हैंड देखो, सेकंड हैंड मार्केट में देखो, वहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाएंगे। OLX पे देखो, वहाँ पे अगर मिल रहा है। OLX पे देखने के लिए मैं आपको एक एडवाइस करूँगा कि भाई OLX पे अगर देख रहे हो तो प्लीज़ बहुत ही ज़्यादा कॉशन बरतना, क्योंकि OLX पे बहुत ज़्यादा फ्रॉड होता है, बहुत ही ज़्यादा। तो अवॉइड करना ऑनलाइन जो पेमेंट्स हैं, UPI payments हैं, कोशिश करना कि जाके फेस टू फेस बात करो, जो भी आपको ये सेल आउट कर रहा है, देखो उसकी क्या परफॉर्मेंस है, क्या कंडीशन है, उसके बाद ही कैश में डील करो, ऑनलाइन डील मत करना वहाँ पर, ठीक है ना। तो ये एक मेरी तरफ से एक टिप है कि आप इस चीज़ को फॉलो करें। बाकी आपका पैसा है, आपको कॉशन बरतना है कि किस तरीके से उसको यूज़ करना है। तो चलिए फिर वीडियो को यहीं तक रखते हैं, और आगे आने वाले वीडियोस में अगर आपको चाहिए कि मैं RTX 3000 series के जो GPUs हैं उनके ऑल्टरनेटिव्स आपको बताऊं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा मेरे को, मैं उसके ऊपर एक सेपरेट से वीडियो बना दूंगा बहुत अच्छे से डिटेल में, तो आपको भी क्लैरिटी हो जाएगी कि क्या-क्या उसके अगेंस्ट में आप यूज़ कर सकते हो 3000 सीरीज़ GPUs के, क्या आप APU use कर सकते हो कोई, क्योंकि एक ब्रदर ने मेरे को कमेंट में पूछा था कि भैया आप ये बता सकते हो कि कौन सा APU हम यूज़ कर लें, क्योंकि GPU तो इस समय नहीं मिलने वाला, तो ये आप पूछ सकते हो मेरे से। और अगर आपको चाहिए कि कोई APU use करना है तो वो भी मैं उसमें वीडियो में बता दूंगा। ओके, तो फिर अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो जैसे कि मैंने पहले कहा था आप काफ़ी स्मार्ट लोग हैं, आप लोग को पता है क्या करना है, बट फिर भी मैं एक बार बोल देता हूँ और क्या पता आप लोग बोलने से कर दो। तो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, शेयर कर दीजिएगा उनके साथ जो कि इस वीडियो में इंटरेस्ट लें, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा भाई, क्योंकि फ्री है, फ्री की चीज़ है यार, फ्री की चीज़ सबको अच्छी लगती है, आपको भी अच्छी लगती है तो कर दो। और जैसे ही नया वीडियो डालूंगा नोटिफिकेशन आ जाएगी तो देखने आ जाना। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, keep your friends and family close because that's the most important thing in life. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, नमस्कार, जय हिंद, see you guys in the next one.